मुद्ध मंगल मैं पूजनी संत्य समाज, सम्माननी सज्जनों, भक्ति मैं माताओ यों बहनों आज हम बैठे हैं यहां कुछ जीवन की वो चर्चाएं करने जो हमें गुरुदेव शेप्राप्त होता है गुरु से हमें क्या मिलता है? गुरु कौन है? गुरु के पास क्यों जाएं? और उनके उपकार क्या है? उन उपकारों से हम उपकृत कैसे हूँ? इन कुछ छोटी छोटी बातों पर हम आज कुछ विचार करते हैं सबसे पहली बात है कि गुरु कौन है? गुरु एक बहुत भारि भर कम सब्द है उस पर सबका अधिकार नहीं होता है बोलने का लेकिन फिर भी जहां निर्ड़े की बात होती है चर्चा की बात होती है तो वहां पर चर्चा किया जाता है गुरू का मतलब ही होता है स्रेश्ट गुरू उसी को राजस्थान में या कुछ शेत्रों में गरू भी कहते हैं गरू जी अब गरू का मतलब ही होता है वजन्दार गुरू वजन्दार होते हैं वजन्दारी का मतलब सरीर से वजन्दारी नहीं उनको तवलो तो बहुत वजंदार होंगे ऐसा नहीं है उनके जो विचार है उनके जो जीवन के सभाव, कर्म, आचरण और मनह इस्थिती है वो वजंदार होती है और वजंदारी का मतलब होता है गंभीर, पवित्र, सैयत, निश्काम, इक्षा रहित, तृष्णा और चिंता रहित, आत्म, लीम, अंतर, मुख, ये सब वजंदारी है गुरू का मतलब है जो कम से कम सामानने दोशों से बिलकुल दूर हो गुरू की पहचान कहते हैं कि साहब गुरू की सरण में जाना चाहते हैं तो गुरू किनको बनावें गुरू किनको हम अपना कहें क्या पहचान हैं? उनकी कोई अलग से पहचान तो नहीं होती है कि उनके सिर्फे जंडा लगा हो या सींग पूँच लगी हो या उनका कुछ विसेश रूप रंग होता हो सभी मनुस्यों जैसे वे भी होते हैं उनकी पहचान बस यही है कि उनके जीवन में कम से कम मोटे दोश ना हो वे गांजा भांग बेड़ी सिगरेट से दूर हो वे लड़ाई जगड़ा कला मुकदमे बाजी प्रपंच से दूर हो और उनके जीवन में काम क्रोध लोग मोह आदी ना हो अंतर मुख हो जंजटों से बाह प्रपंचों से अलग रहते हो किसी विशेश संद्गुरु से जुड़ करके उन्होंने अपने जीवन को परिशुद किया हो वे गुरु हो सकते हैं और वे ही ऐसे लोग ही सच्चे गुरु होते हैं तो गुरु का मतलब ही होता है बोधवान संद्गुरु कबीर ने कहा है पूरा साहिब से ये सबबिदी पूरा होए ओछे से नेह लगाए के मूलह आवे खोए पूरे साहिब की सेवा होनी चाहिए पूरा साहिब का मतलब जो पूर्डता की और चल रहा हो और या तो पूर्ड हो चुका हो इस बात पर गुर्दे जी का वो संस्मरण याद आता है गुर्दे जी गुंडा जिला में थे एक जगे तो ब्राम्बनों के गाउं में थे महाँ बहुत लोग गुंडा जिला में कई ऐसे गाउं हैं जहां पर ब्राम्बनों का गड़ है बहुत लोग हैं ब्रह्म समाज के लोग तो एक पंडित जी के अहां ही थे तो एक बुरे पंडित आये गुरु जी के पास समाज के साहिब आपके शन्तों में कोई ब्रामब्र हो तो चले भोजन बनावे तो गुरु देव जी ने कहा कि मेरे समाज में तो जो मेरे साथ है सब ब्रामब्र हैं सब ब्रामब्र हैं का daar साहिब हम नकली ब्राम्वण कैसे हैं? गुर्देव जी ने कहा कि वो शलोक कामकरोधो वशो कामकरोध लोव मोह को जिसने वश में करलिया हो अहंकार आशकती को जिसने दूर करलिया हो स्रद्धा और भक्ति से जो परिपूर्ध हो आत्मग्यान में जो इस्थित हो उसे ब्रामभर कहते हैं तो बताओ ऐसे हो की नहीं तुम कहें साहब ऐसे तो नहीं है इसलिए तुम ने कहा तुम जैसे नकली ब्रामभर नहीं है मेरे पास तो नकली ब्रामभर ना बने इसी प्रकार नकली गुरू ना बने सच्चे ब्रामभण ब्रामभण का अर्थ ही होता है कि जो ब्रम्भ में इस्थित हो वो ब्रामभण है ब्रम्भ जाना आईती ब्रामभण है ब्रम्भ किसे कहते हैं? ब्रिहत्वात ब्रम्भ जो स्रेष्ट हो वो ब्रम्भ है अस्रेष्ट क्या है? आत्मा ही स्रेष्ट है इस आत्मा से बढ़कर क्या आत्मा की बराबरी में दुनिया में कोई चीज नहीं है? जो आपका स्वरूप है जो आपके अंदर बैठी वो सक्ता है चेतन जीव जी से कहते हैं सरल भासा में उसे ही आत्मा कहते हैं उसी ही ब्रम्भ कहते हैं और ये महान है यही दिब्ब है और इसको जो पहचाने इसको जो सोचे इसको जो चिंतन मनन करे इसकी जो चर्चा करे और इस आत्म दसा में जो ठहरे वो ब्राम्भड है अब सब लोग ये विचार करें कि कितने लोग ब्रामभड है इसमें और फिर सच्चा ब्रामभड किसे कहें और जो इस ब्रामभडत को प्राप्त कर लिया हो वो सच्चा गुरु है तो साहिब कहते हैं पूरा साहिब से ये पूरे साहिब की, साहिब का मतलब स्वामी, गुरु, पूरे जो गुरु हों, उनकी सेवा करें कर बंदगी बिवेक की भेस धरे सब कोई, सो बंदगी बहिजान दे, जहां सब्द बिवेक न होए बिवेकवान की बंदगी करो अब बिवेकवान की बंदगी का मतलब अब सब को हम पहले पहचाने कि ये कितना बिवेकी है तब बंदगी करें ये तो गलत बात हो जाएगी अरे सामान निता तो सब के लिए राम जोहार दुवा शलाम बंदगी प्रणाम तो कर ही लिया जाता है यहाँ पर बंदगी का अर्थ है समर्पन भाव किनके प्रती हम अपने हिरदय को समर्पित करके उनसे आत्म ज्यान की सुरूप ज्यान की स्रद्धा उपाशना की सिख्छा लें और लाभ लें वो विवेक वान शद्गुरू होने चाहिए जिन्होंने अपने जीवन को पूर्ण परिशुद्ध कर लिया हो उसके लिए साहिब कहते हैं करबंदगी विवेक की भेश धरे सब कोई भेश तो बहुत लोग धर लेते हैं भेश धर लिये लेकिन भेश की मर्यादा का भी पालन नहीं करते हैं और फिर भेश का पूरा जीवन में आचरण करना ये बहुत उची चीज़ है और सब संतों को ये काम करना चाहिए जितना बन सके इसके लिए लालसा हो इसके लिए गती हो और फिर इस दसा में ठाहरे जब तक मन में ये भाव नहीं जगेगा तब तक ये काम नहीं होगा और फिर साधू क्या? भक्तों को भी यही चाहिए, वे भी तो इसी पत के पतिक हैं, उनके मन में भी तो यही लालसा है, उनको भी तो दुख निवरित्ती चाहिए, आखिर दुखों को कौन चाहता है कि मैं दुखी रहूं, पिडित रहूं, मन मेरा चिंतित और भैभीत बना रहे सब चाहते हैं कि हम निश्चिंत निर्भय और पूर्ड आत्म इस्थितिवान बनें तो सच्चे सद्गुरु वे हैं जिन्होंने अपने जीवन से दोसों को निकाल दिया हो वे बिवादी ना हो दुरविश्नी ना हो और प्रपंची ना हो अंतर मुख हो और फिर जितना वे आत्मिलीन हो अलग बात है यही तो होने चाहिए यही तो साधक का काम ही है ऐसे सद्गुरु अगर मिल जाएं तो फिर समर्पित हो करके अपने जीवन को अपने हृदय को मन को निवच्छावर करके वहाँ पर उनकी स्रद्धा और उपासना करना चाहिए हलके मन से बहते हुए मन से अथवा अपने मन में कुछ भाव पाल करके फिर नहीं होता है जो कुछ लोग होते हैं भगत अथवा साधू वो टटोलते हैं जगा जगा उन साध्यों को देख लिए उन संतों को देख लिए उन आश्रमों में जा गए हम पहले देख लेंगे सब तरफ तो देखते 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 वर्सों भी ता दिये अब फिर जब सब तरब देखते हैं तो अभी तो कहीं समर्पित हुए नहीं तो सब की आंतरिक भावनाओं को देखते हैं खुब और देखने से तो कहां नहीं गलतिया मिल जाएंगी वहां कुछ ना कुछ दोस मिलेंगे कुछ ना कोई डाट रहा है कोई कुछ बोल दिया किसी में कुछ तुटी निकल आई किसी की समाज में किसी की वेक्तिगत जीवन में तो धीरे से अरे सब ऐसे हैं कहीं नहीं ये सब साधू समाज सब ऐसे हैं वेकार हैं और फिर वे कहीं के नहीं रह जाते कहीं भी अपने आपको वे समर्पित नहीं कर पाते इस से हानी किसकी हुई अरे कोई सब यहां सब कोई तुरंते सद्गुरु थोड़े हो जाता है साधना करते करते धीरे से सुधरते सुधरते जीवन में तब सुधार आता है और पिर सरद्धा उपाशना विवेक विचार वो कल्यान की दसा को अपनाते हुए तब आता है अब जिग्याशु का काम है चाहे वो भक्त हो या संत साधक हो विरक्त हो उसका काम है कि कोई बोध्वान मिले और सच्चे साधक हो पवित्रता उनके जीवन में हो सदाचार और जीवन की साधना की रहनी हो बस जाकर समर्पित हो जाए और समर्पित हो करके बस अपने को देखे अपने को सुधा रहे बास काम होता जाता है एक साधक का कलपोन आया उन्होंने कहा साहब कैसे साधना किया जाए सुपरचित है मैंने कहा कि तुम्हारी कुछ विशेस्ताएं भी है और मैंने कहा कि इस डंग से जीवन को जिया जाए तो साधना में और प्रगत होगी मन को शांती मिलती है वे अच्छे थे वे कहीं इधर उधर बहुत टटोलने की आदत वाले नहीं थे मैंने कहा कि आपकी जो ये आदत है न यही आपको यहां तक लाई है और इस डंग से आपने अपने आपको निभाया है और निखारा है और मन में ये प्रेम और उपासना स्रद्धा भत्ती जो बनी हुई है यही है जो घाट घाट का पानी पीने की आदत रखता है न तो घाटों में भिग जाता है और फिर वो कहीं का नहीं रहता इसलिए साधक और संत गुरू दोनों की अपनी एक पात्रता होती है संत ऐसे हो जो अंतर मुखी हो और साधक ऐसा हो जो समर्पित हो जिग्याश हो कल्याण की भावना वाला हो लाग लपेट वाला नहीं कुछ इधर भी चले कुछ उधर भी चले इसलिए पवित्र रहिनी, पवित्र भाव, पवित्र जिग्यासा ये है गुरू और सिस्स की अपनी योगता गुरू से साध़क को मिलता क्या है? क्यों गुरू के पास जाएं? हमारी क्या गर्ज है? हम डाक्टर, मास्टर, इंजिनियर, वकील के पास जाते हैं तो कई जानकारियां, कई चीजे, रुपए, पैसे और भी जीवन गुजर की चीजे मिलती हैं गुरु के पास क्यों जाएं सत्संग में क्यों जाएं गुरु और संतों से वह मिलता है जो और कहीं नहीं मिलता है हमारे मन की पीड़ा मिटए बताइए भला ऐसी इच्छा किसके पास है हमारे माता, पिता, भाई, बंधु चाचा काका दादा मामा खोफा जीजा कौन हमारी फिकर करता है कि इनके मन में शानती रहे पवित्रता रहे प्रशनता रहे निश्चिंतता रहे और इनका करम सुधर जाए और ये इसी जीवन में पूर्ण निर्भायता निश्चिंतता का अनुभव करके मुप्त हो इनको गर सब अपने अपने जरूरत की चीज हमसे अपेच्छा रखते हैं। होए नहीं जो भ्रम भूल भगाए। संत ही सच्चे सहायक हैं जीव के। जीव के सहायक होना बहुत मुश्किल है। दिखा है कि गुरू के उपकार की बराबरी में दुनिया के कोई रिष्टे नाते नहीं है। गुरू के उपकार का हजार हिस्से में से एक हिस्सा रखो एक तरफ और माता, पिता, चाचा, काका, दादा, भाई, बंदु, पिता, पुत्र, पति, पत्नी आदि के उपकारों को एक तरफ रखो। और गुरू के उपकार के हजार हिस्से में से एक हिस्सा एक तरफ रखो तो भी गुरू का उपकार स्रेष्ठ है। का का दादा मामा माता पिता आदी का उपकार है वो तो हमें कुछ रुपए देंगे हमारे सरीर के लिए कपड़ा भोजन मकान आदी की वेवस्था कर देंगे और जीवन गुजर की कुछ चीजें देंगे और वो चीजें वो सुविधाएं हमारे सरीर के साथ समाप्त हो जाए और फिर सरीर रहते रहते भी कितने कौन हमारी बेवस्था करता रहता है थोड़े दिन माता पिता साथ देते हैं थोड़े दिन भाई बंदू साथ देते हैं थोड़े दिन के लिए पती-पतनी का रिस्ता है और उसमें भी बीच में स्वार्थ में धक्का लगा तो फिर कर देने वाले हैं कोई किसी का साथ देने वाला नहीं है लेकिन जीव के पीड़ा को मिटाने वाले उसके जनम मरण के चक्र को मिटाने वाले तो कोई है ही नहीं तो गुरू से वह मिलता है हमें जो और कहीं भी नहीं मिलता है तो क्या मिलता है हमारी मन की व्यथा समाप्त होती है अनादिकाल से हम कहां कहां भटक रहे थे ये जीव अमर है नित है अविनासी है सबके अंदर वो बैठा हुआ चेतन आत्मा जो मैं मैं कर रहा है वो क्या है कुछ लोग कहते हैं कि ये सरीर है सरीर में भोजन दिया जाता है पानी दिया जाता है हवा जाती है और इसी एनरजी से सरीर चल रहा है जैसे गाड़ी में पेट्रोल और मोबियायल पानी और भी उसकी कुछ जरूरते होती है रोडाल दो गाड़ी चलती रहती है इसी प्रकार ये सरीर है सरीर में भोजन पानी हवा आदी मिलती रहे और सरीर चलती रहती है और फिर एक दिन इसका समय पूरा होता है समाप्त हो जाता है कुछ नहीं बच रहता है और आत्मा उत्मा नाम की कोई चीज नहीं है यही प्रस्ने हजारों साल पहले कठ उपनिशत का मुख पात्र जो यह नचकेता है उसने भी किया था वो पूरी कहानी में यहां नहीं कहूंगा थोड़े मैं कहता हूं कि कठ उपनिशत ग्यारह उपनिशतों में हमारे भारत वर्स की एक मुख उपनिशत है और उसी उपनिशद में एक उपाख्यान आता है वाजस्त्रवश नाम का एक छत्री है वो यग कर रहा यग में गायों का दान कर रहा ऐसी गायों का दान जो बूढ़ी कमजोर और एकड़म चल नहीं पाती है और दूद देने की बात छोड़ो गोबर भी नहीं दे सकती है आईसी गायों को गोसाला से छाट छाट करके वे अपने यग में ब्रामणों को दान कर रहे थे तो उनका एक बेटा था वाजस्त्रवश का एक बेटा था उसका नाम था नचकेता नचकेता को ये सब देख करके बुरा लगा कि हमारे पिता जी ये बुड़ी बुड़ी निश्क्री गायों का दान कर रहे हैं जिसको देंगे उसको भी तो कोई लाब नहीं होगा और फिर ऐसी निरर्थक चीज का दान करके हमारे पिता को क्या लाब मिलेगा और अच्छी अच्छी गाये गोसाला में पिता जी छोड़ रखे हैं और किसके लिए मेरे लिए क्योंकि मैं उनका प्री हूँ पुत्र सबसे प्री होता है पुत्र के लिए बड़ा पिता को मोह होता है कि मैं अपने बेटे के लिए अच्छी अच्छी चीजें जोड़ जोड़ करके रखूं तो अच्छी अच्छी गाएं गोशाला में छोड़ रखे हैं मेरे लिए अब मेरे लिए मोह होने से ये धरम में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं और जो धरम कर भी रहे हैं कितना निरर्थक थर्ड क्लास का इनका धरम है पेर्त की गायों का दान कर रहे हैं इससे इनको क्या लाव उन ब्रामभणों को भी गले में ये लास को मढ रहे हैं उनको क्या मिलेगा बुढी गायों को देकर अगर ये हमारे पिता जी को पुत्र का मोह ही भंग हो जाए तो ये धरम परमार्थ भी करेंगे इनका भी जीवन सफल हो जाएगा और उन ब्रामणों को भी लाब होगा और मेरे लिए भी जो चीजों का संग्रा करके लोग की बृत्ती बढ़ाने की जो इनकी ख्वाहिस है वह भी मुझे नहीं होगा मेरा भी लाब हो जाएगा तो चलो पिता जी से कहते हैं पिता जी आप मुझे किसे दान में दे रहे हैं पूछता हूँ तो नचकेता जाता है वाजसरवस के पास पिता के पास और कहता है पिता जी आप मुझे किसे दान में दे रहे हैं अब कोई पुत्रप ने पिता से ऐसे पूछे तो पिता को तो बुरा लगेगा तो उनको क्रोध हा गया लेकिन चुप रहे दुबारा कहते हैं पिता जी दानस रूप आप मुझे किसे दे रहे हैं। अब की बार भी बहुत क्रोध आया लेकिन चुप रहा वाजसरवस। लेकिन अचकेता भी कम नहीं था। तिवारा पूछा, कहें पिता जी आप दान में मुझे किसे दे रहे हैं। अब की वार क्रोध संभाले ना संभला और फिर वाजस्रवस ने कहा तुम्हें अमराज को दे रहें और भड़क उठे जोर से कह दिये लेकिन कह तो दिये किन्तु अब उनके मन में अनुताप होने लगा कि यह लड़का मानेगा नहीं और यहमराज के हाँ चला जाएगा अब अंदर से जलने लगे पस्चाताप होने लगा नचकेता समझ गया उन्होंने पिता से कहा कि पिता जी आप आत्म गलानी ना करें अनुपस्य था पूरवे प्रतिपस्य था परे सस्मिव मर्त्य पच्चते सस्मिवा जायते पुना अरे यह मनुस्य तो फसल की तरह है जनमता है बढ़ता है प्रावड होता है बुढ़ा होता है मर जाता है जैसे फसल उगती है और थोड़ी बड़ी होती है पकती है पिली होती है सूपके गिर जाती है ऐसे जीवन हमारा है तो तो इस जीवन में आ करके आप अपने बचन को वेर्थ मत होने दीजिए आपने कह दिया है तो आप फिर जल रहे हैं ये ठीक नहीं आपके बचन को मैं पालन करूँगा आप मुझे यमराज के हाँ जाने दीजिए आप आत्म गलानी मत कीजिए और फिर मैं आऊंगा अगर यम यमराज जी मुझे लटाएंगे तो फिर मिलूँगा नहीं लटाएंगे तो कोई बात नहीं लेकिन आप प्रसंद हो ये किन्तु कहां मोह में ये सब सूझता है अब नचकेता चला गए यमराज के बाद यमराज थे नहीं घर पर तीन दिन तक वो पड़ा रहा यमराज के घर के लोगों ने कहा कि आप यहां रुखिये आप ये विश्राम पीजिए खाईए पीजिये और जब यमराज आएंगे तो उनसे बात कीजिएगा नचकेता ने कहा नहीं मैं यहां खाने पीने नहीं आया हूँ जब वे आ जाएंगे उनसे अपनी बात कह दूगा वे यम्राज की प्रतिच्छा में तीन दिन बाद फिर यम्राज आए यम्राज ने सुना तो उनको बड़ा खेद हुआ कि मेरे दरवाजे पर एक ऐसा महमान आया है जो इस प्रकार से बैठा हुआ है मेरी प्रतिच्छा में और फिर वो बालक बिना खाए पिए बहुत कष्ट हु तीन बरदान देता हुँ तीन दिन के बदले तुम तीन दिन भूखे प्यासे रहे तीन बरदान मांग लो उन्होंने का ठीक है आप देना ही चाहते हैं तो पहला बरदान ये दीजिए कि मेरे पिता जी के बास जब मैं जाओं तो खुश हो करके मिलें और उनकी आत्म गलान पहले हैं इसमाब्त हो कहां ठीक है ऐसा ही होगा दूसरा वरदान ये मांगा कि यग के बारे में तमाम करमकान विधान कैसे क्या किया जाता है ये बताईए तीसरा वरदान था जो मुख्ध था तो उन्होंने कहा एम प्रेते विच कित्सा मनुस्द से अस्तीते के नाइम अ कहते हैं कि मनुष्च के मर जाने के वाद एम प्रेते जब मनुष्च प्रेत हो जाता है प्रेत का मतलब जब सरीर से जीव निकल गया तब इस सरीर को प्रेत कहते हैं प्रेत का मतलब वो भूत प्रेत नहीं जो भ्रम है सब के मन में यह सरीर से जीव निकल गया तो इस मरे हो य इसे कहते हैं भूत भी इसे कहते हैं प्रेत भी इसे ही कहते हैं निस्क्री जड़ तत्तों को भूत भी कहा गया है और प्रेत भी कहा गया जब सरीर जड़ हो गया तो प्रेत हो गया तो इसी के लिए कहा गया एम प्रेते जब सरीर से जीव निकल जाता है सरीर निस्क्री हो गय जड हो गया तो लोग कहते हैं कि इसमें से कुछ नहीं बचता। लेकिन कुछ लोग कहते हैं एक अमर आत्मा नाम की चीज बची रहती है। तो हे अमराज आप मुझे यह बताईए कि सच क्या है आत्मा नाम की कोई चीज है वो बचती है निद्ध है कि कुछ नहीं रहता है तब यमाचारी ने कहा कि नचकेता तुम यह मत पूछो कि सरीर के छुटने के बाद कुछ बचा रहता है कि नहीं तुम आओर कुछ पूछ लो और कुछ मुझे से मांग लो लेकिन यह मत पूछो का नहीं महराज मुझे यही बताईए मैं यही पूछना चाहता हूँ आप दूसरी चीद दे रहे हैं यह कौन सी बात हुय आप मुझे ये बताईए कि आत्मा नाम की चीज क्या है वो है की नहीं है तो कैसे और नहीं है तो कैसे लोग कहते हैं कि है कुछ लोग कहते भी हैं कि है तो दोनों में सच क्या है तब यह मराज कहते हैं देखो नचकेता तुम मुझसे धन मांग लो गाड़ी मांग लो, रत मांग लो, पालकी मांग लो रुपए पैसे सोने चांदी मांग लो जमीन मांग लो, गाएं मांग लो और ऐसे ऐसे दिब भोग मांग लो जो देवताओं को भी दुरलब है लेकिन तुम ये मत पूछो की आत्मा नाम की चीज क्या है और वो होती है की नहीं तब नचकेता को लगा कि अरे ये इसका मतलब मेरा प्रस्ण बहुत मूलवान है अब उसी को मालटाल समझ करके ये बचाय रखते हैं अन्य चीजे सब दे रहें इसका मतलब जो दे रहें वही साधरन चीज है और जो मेरा प्रस्ण है वो तो और मजनदार है तब नचकेता ने कहा कि महराज आपकी ही बातों से लगता है कि मेरी बात और ज्यादा वजनदार है अब आप मुझे अब यही बताईए मैं आपकी चीजों को नहीं चाहता हूँ आपके चीजें आपके पास ही रहे मुझे तो यह बताईए कि सच क्या है आत्मा नाम की चीज कोई है की नहीं देखिए नचकेता यहाँ पर सिस्स है और यमाचार यह गुरु है और गुरु का काम है कि अपने सिस्स की कशावटी करना और यमाचार ने बहुत कशावटी लिया अभी और वो आप कटोप निसत पढ़ेंगे तो देखेंगे कि लंबा उन्होंने परिछण किया है नचकेता का बहुत लुभाया है लेकिन वो बच्चा मानने वाला नहीं है उसकी उम्र क्या है 14-16 साल के बीच का बच्चा है लेकिन इतना दिर्ण संकल्प वाला इतना कुशाग्र बुद्धी वाला इतना जिग्यासा से भरा हुआ आत्मग्यान का पिपाशू और स्रद्धा और भक्ती से भरा हुआ और वो कहता है माराज मुझे आप यहीं बताइए कि सरीर छुटने के बाद क्या चीज रहती है जे सरीर को लोग दपना देते हैं कौन सी चीज इसमें से निकल गई कि लोग जमान से जमान व्यक्ती को भी ले जा करके जला देते हैं दपना देते हैं वो क्या चीज है तब यमाचार ने कहा कि नचकेता तुम उत्तम जिग्याश हो और तुम मेरी बातों में मेरे बहकावे में मेरी परिच्छाओं में तुम खोटे नहीं उत्रे खरे उत्रे हो और तुम एक बहुत ही महत्तुपूर्ण जिग्याशा और ऐसी स्रद्धा भक्ती को ले करके आये हो तुम तर्क वितर्कों में और दुनिया के प्रपंचों में मोह, भ्रम और अध्विश्वासों में अपनी इस भावना को खो मत देना और तुम एकाग्रहो करके मेरी बातों को सुनो फिर उन्होंने लंबा उपदेश दिया है जो आत्म ज्यान का वो बहुत महत्तुपूर्ण है आप लोगों को ग्रंथ पढ़ना चाहिए सद्गुरु अविलास साहिब जी की पुस्तक है उपनिशद सावरब आप उसको देखिए मैंने कट उपनिशद पर भी कुछ विचार दिया है जो यूटूब में भी अपलोट किये गए तो चार खंडों में है जो थोड़ा-थोड़ा है 20-25 मिनट का एक-एक आप उसको सुनना चाहें तो उसमें से और पूरा विस्तार से सुन सकते हैं तो इस प्रकार से एक गुरु को कैसे होना चाहिए गुरु से क्या मिलता है आत्मग्यान आत्मग्यान देखिए आत्मग्यान क्या है कुछ लोगों को लगता है कि आत्म ग्यान मिलने से क्या फाइदा होता है रुपिया धन, भोजन, गाड़ी आदी मिलने से तो जीवन गुजर होता है और आत्म ग्यान मिलने से क्या होता है मैं पुछता हूँ कि आपको प्रेम मिलने से क्या होता है आप कहीं भी रहें, आपको एक घर में रखा जाए, सुन्दर, आलिसान, एर कंडिशन, भब भवन में रख दिया जाए और खाने पीने की चीजें भी दिया जाए कोई व्यक्ति आपके पास जाए और साप सुविधापूर आपको खाने पीने के लिए अच्छी अच्छी चीजें दे जाए और अच्छा सा घर भी है, अच्छी सुविधाएं भी है, जीवन गुजर की सारी चीजें हैं लेकिन आपसे कोई बोले ना, आपसे कोई बात ना करे, और आपसे कोई मिलने ना आवे, तो सोचिए आपके मन में क्या भाव होगा, ना वहाँ पर प्रेम हो, ना जिग्यासा हो, ना एक दूसरे के लिए किसी धंग से जिग्यासा हो, ना सेवा की भाव ना हो, तो सोचिए कि आपके मन में क्या भाव जगेगा आपको कैसे लगेगा यहीं लगेगा कि हमें तो प्रेम चाहिए प्रेम, जिग्यासा स्रद्धा सद्भाव इसकी बड़ी जरूरत होती है इसलिए स्रद्धा, भक्ति प्रेम, सद्भाव एक दूसरे का आदर सम्मान इसकी बड़ी जरूरत होती है किसी पिता के पास जाए या किसी भाई के पास जाए तो उन भाई और पिता को पुत्र और पत्नी को यहीं तो चाहिए कि हमें प्रेम मिले हमें सम्मान मिले हमें आदर्भाव मिले तो ये सबके मन में जिग्यासा होती है इसी प्रकार हमें आत्मग्यान मिलना चाहिए तो ये प्रेम, जिग्यासा, सदभाव, विनम्रता हमारे जीवन की अनमोल चीज है और इसको हमें किसी बोधवान, संत और गुरु से हम प्राप्त कर सकते हैं तो सदगुरु से हमें वो चीज मिलती है, जो दुनिया में और कहीं नहीं मिलती है मन हमारा जल रहा हो, मन में हमारी पीड़ा हो, असान्ती हो, अहंकार भरा हो और ऐसी इस्थिती में हमारे अंदर की भावनाओं का क्या होगा लेकिन जहां पर जिग्यासा हो, सदभाव हो और ग्यान भक्ति हो सदगुरु और संतों से हमें प्रेम और सदभाव मिलते हो तो वो कितनी महत्वपूर्ड चीज है इसलिए हमें बाहर से लोट करके अंतर मुख होना चाहिए तो गुरु और संतों से हमें इस प्रकार से ज्यान भक्ति की, सेवा और उपाशना की, शांति और सदाचार की, संयम की ये प्रेरडा मिलती है यही सीख मिलती है गुरु से हम उपकृत कैसे हो सकते हैं गुरु का उपकार यही है कि हमारे जीवन में गुरु का जो लाब है, गुरु के जो उपकार है वो बड़ी ही महत्तपूर्ड चीज है हम गुरुजनों के पास जाकर के दया की, छमा की, भक्ति और विचार की, शांति और सदभाव की जो सिख्छा मिलती है वो अनमोल है वो हमारे अंदर की पीडा को मिटाती है वो हमारे मनों भावनाओं को पवित्र करती है इसलिए सद्गुरु कबीर ने कहा है केवलवे आत्मज्यान की ही बात नहीं बताते है बलकि संतों से बयोहारिक बातें भी सीखने को मिलती है कैसे खाना चाहिए, क्या खाना चाहिए, कैसे बोलना चाहिए और जीवन में बयोहार करसे करना चाहिए एक दूसरों के साथ संयम सदाचार, बात, बयोहार कि इन छोटी छोटी बातों को कैसे जीवन में उपियोग किया जाए तो इस प्रकार से जीवन में ये हर प्रकार की सिक्षाएं मिलती है सद्गुरु अभिलास साहिब जी से देखने को मिला कि वे छोटी छोटी बातों को कैसे अपने जिग्याशुओं को शादकों को, मुम्चूओं को और यहां तक की बड़ी-बड़ी सभाव में भक्तों को भी वे अच्छी-अच्छी ये ब्योहारिक बातें सिखाते थे कैसे बोलना चाहिए, कैसे बात करना चाहिए, कैसे मन्जन करना चाहिए, यहां भी हमें सिखाते थे लोगों को तो यह भी पता नहीं रहता पढ़ाई लिखाई में बहुत आगे बढ़ चड़ गए हैं लेकिन कैसे खाना चाहिए क्या खाना चाहिए कैसे बोलना चाहिए ये छोटी-छोटी बाते हम नहीं सीख पाते हैं लेकिन जब गुरुजनों से, संतों से, साधकों के पास जाते हैं, बैटते हैं, तो ये चोटी-चोटी बातें, ब्योहारिक बातें, सदाचार की बातें, जीवन कल्यान की बातें, हमें गुरुजनों से सीखने को मिलती हैं, इसलिए हम लोग अध्यात्म की बातें, जान सयम सदाचार को अपनावें। मैंने कहा कि गुरु से हमें वह मिलता है जो अन्यत्र कहीं नहीं मिलता। गुरु सिकलीगर कीजिए मनही मस्कला दे सब्द छोलना छोलिके चित दरपन कर ले। गुरु कैसे होने चाहिए सिकलीगर की तरह। शिकली गर आप लोग जाते होंगे जहां पर धार लगवाया जाता है काइची में छूरा में चाकू में अब तो नहीं दिखते पहले गाओं में भी लोग आते थे हस्या खुर्पा छूरी चाकू में भी धार लगा जाते थे बाजारों में तो आज भी मिल जाते हैं पहले तो मसीन होती है एक जगे में उनकी दुकान है और खुब उसमें भी कमाई होती है तो साहिब कहते हैं गुरु सिकली गर कीजिए सिकली गर की तरह गुरु होना चाहिए सिकली गर जैसे होता है वहाँ पर कोई आवजार ले जाओ उसमें धार लगा करके चमका देते हैं उसके मुर्चा को छुड़ा देते हैं उसमें नई धार लगा देते हैं और वो जिससे घास काटना बाल बनाना सबजी अवनिया करना कठिन होता था वो अबधार आ जाने से हर काम में बढ़िया काम आता है उभियोग होता है तो गुरू ऐसे होते हैं साधक जब गुरू के पास जाता है तो गुरू उसकी कसर खोट को निकाल करके उसके जीवन में ग्यान विचार की प्रेरणा दे करके आत्म ग्यान सैयं की त्याग की भक्ति और बोध की सीख दे करके और उसके जीवन में मस्कला चड़ा दिए चमक आ गई गुरू के उपकारों से गुरू की प्रेरडा से गुरू से सिच्छित हो करके ही तो कोई भी साधक का मूल बढ़ जाता है ना एक जगे एक ने लिखा कि मैं तो बेमोल था और उस समय मुझे कोई दोकोड़ी में खरीदने वाला नहीं था गुरू ने मुझे खरीद करके अनमोल बना दिया और तभी तो जब साधक गुरू संतों के पास आ जाता है तो थोड़े दिनों में उसके सारे दोस मिट जाते हैं लड़ाई जगड़ा कला कलपना मोह बैर बिवाद मिडी सिगरेट तमबाकू आधिके कोई दोस नहीं रह गए तो उनको बुड़े बुजुर्ग भक्त लोग भी अब बंदगी करते हैं प्रणाम करते हैं साहब कहते हैं पायर छूते हैं क्यों ऐसा करते हैं गुरू की कृपा हुई गुरू ने उनको अनमोल बना दिया नहीं तो बेमोल था देखते नहीं हैं जो गुरू संतों के पास नहीं आये तो सराप पी रहे हैं गुठखा खार हैं लड़ जगड़ रहे हैं अंध्विश्वासों में दरदर की ठोकरे खाते हुए डेवी देवता भूत प्रेद जादू मंतर पूझते और भटकते उनका कैसे जीवन बीचता है गुरू ने अनमोल बना दिया बिलकुल सच है गुरू कुमार की तरह होते हैं जो दिरे दिरे सारी खोट को कसर को निकाल करके ठोक ठोक करके साधक को ठिक करते हैं और हुमार दो काम करता है ठोकर भी मारता है और सहारा भी देता है सहारा भी देता है दोनों काम करता है केवल ठोकर मारता रहे तब तो घड़ा तूट जाएगा और केवल सहारा ही देता रहे पुलूर पुलूर भीतर से करता रहे सहारा का तो घड़ा बनेगा ही नहीं, बढ़ेगा ही नहीं, मजबूत ही नहीं होगा, घड़े का कोई रूप ही नहीं आएगा, तो दोनों की जरुवत है, बस ऐसे ही गुरू का काम है, गुरू सिस्स को घड़ा जब चोट सहता है, तभी सुन्दर मजबूत और एक अच्छा घड़ा कहलाता है लोगों के काम आता है इसी प्रकार जो साधक गुरू की चोट को सहता है और उनकी आज्याओं में निखरता है सोना जब तपाया जाता है और तब लगता है तब लोग कहते है यहाई भई असली सोना है इसमें देखो चमक है कालापन नहीं आया है इसी प्रकार गुर्व की ठोकर खाने के बाद तब फिर वो असली सोना बनता है ताव उसमें चमाकाती है ताव उसमें पानी भरता है व्यक्ति और सीतलता का अनुभव होता है एक कुमार था वो चाग पर मिट्टी रखा और वो चिलम बनाता था लेकिन चिलम बनाते बनाते एक दिन उसके मूड में आया कि उसको घड़ा बना दिया घड़ा बना दिया तो चिलम से घड़ा बन जाना कितना अंतर हो गया न तो एक ने पूछा कि अरे तुम क्या बना दिये कहा अरे आज मेरा बिचार बदल गया रोज चिलम बनाता था, बनाते बनाते चिलम, सोचा आज घड़ा बनाओं, तो कुमार ने कहा मेरा विचार बदल गया, और मैंने आज घड़ा बना दिया, तो घड़ा बोलता है तुम्हारा विचार ही बदल गया, अरे मेरी तो किस्मत ही बदल गई, चिलम बोलती है मेरी तो किस्मत ही बदल गई कैसे बदल गई कहें पहले तो चिलम मैं बन रही थी और चिलम बनती थी तो मेरी छाती पर अंगारे रखे जाते थे और मैं खुद जलती थी और जो पीता था मुझे उसको भी मैं जलाती थी और आज तो फिर क्या पूछना सीतल मुझे में सीतल पानी मैं सीतल हूँ और जो मेरे पानी को पीता है वो सीतल हो जाता है देखिए कुमार का तो विचार बदला था और उस मिट्टी का उसकी तकदीर बदल गई बस ऐसे ही गुरू का काम है गुरू ने थोड़ा सा संकेत जब दिया विचार दिया तो फिर अब ना बदले सिसका गुरू की क्या हर्जा है जाए लेकिन जब वो भी अपने को बदलना चाहा और सिसने बदल लिया तो फिर सिस भी सीतल हो गया उसकी भी तकदीर बदल गई ये गुरू पूर्णिमा से हमें गुरू से सिख्छा लेनी चाहिए कि गुरू का हमारे जीवन में क्या उपकार है पूर्णिमा का चांद पूरा निखरा होता है और कैसे निखरता है वो बादलों से ढखा होता है आभी चंद्रमा पूर्णिमा को देखे होंगे कहीं दिखा होगा मेरे पास एक जगे से फोन आया कहें साहिब आज का चांद तो क्या पूछना है थोड़ा इसे दिखाई दिया है लेकिन बड़ा चमकदार हमने कहा क्यों नहीं चमकेगा क्योंकि चारो तरफ से बादलों से उसकी कसिस हो रही थी न लेकिन फिर भी उसमें जब निखरता है तो बहुत चमकाती है तो साधक गुरू से बहुत लाभू पाता है और गुरू के उपकारों को तो सब धरती कागज करूं लेखा निसब बन राए साथ समुद्र की मसी करूं गुर गुर लिखा न जाए गुरू के गुणों को लिख करके हम दुनिया के समस्त कागजों को भर डालें फिर भी कम हो जाएंगे कागज और गुरू की महिमा गुरू के उपकार गुरू से जो लाभ है गुरू का सिस्थ से जो उसका लाभ होता है उसको सब्दों में उसका बया नहीं किया जा सकता है इसलिए हम सब गुर्जनों से उपकृत हैं इसलिए हम सब तरप से लौट करके अपने कल्याण का काम करें अपनी बात यहीं पर समात करता हूँ